Hello everyone, welcome back to this channel Padhaku Log. My name is C S Payal Popli and आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं compoundable offence and non compoundable offence के बारे में। ये होते क्या हैं, प्लस इनके बीच में क्या डिफरेंस होता है, ये सारे टॉपिक्स कवर होंगे इसी एक वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, पसंद आए तो लाइक का बटन दबा दीजिएगा। सबसे पहले बात करते हैं इंडियन जुडिशियल सिस्टम के बारे में। इनकी हालत तो आप जानते ही होंगे, आए दिन यहाँ पे लाखों केसेस आते रहते हैं और एक बार अगर कोई केस यहाँ आ जाता है तो वो सालों साल सालों साल चलता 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 ही जाता है। ये बात तो सनी देओल ने चिल्ला चिल्ला के तारीख पे तारीख वाले डायलॉग में हमें बता ही दी थी। अब ऐसे सिनेरियो में हर इंसान जो इंडिया में रहता है वो प्रे करता है कि ऐसा कभी कोई दिन ना आए उसकी लाइफ में जब उसे कोर्ट के चक्कर लगाने पड़े। इंसान अपनी लाइफ में पीस चाहता है ना, नोबडी वांट्स कि आए दिन उनको कोर्ट के चक्कर लगाने पड़े, राइट? अब ऐसे सिनेरियो में एक केस हुआ। ये केस क्या था? ये एक चोर था जिसने मात्र साठ रुपए की चोरी की थी, लेकिन गलती इससे ये हो गई कि इस चोर ने जिस इंसान का बटुआ मारा था वो इंसान प्रिंसिपल्स का बहुत पक्का था। उसने बोला चाहे तूने सिर्फ साठ रुपए की चोरी की है, लेकिन फिर भी मैं तेरे ऊपर केस तो जरूर करूंगा। इस इंसान ने बहुत गिड़गिड़ाया इसके सामने कि भाई साहब रहने दो, छोड़ दो, बट ये इंसान तो टस से मस नहीं हुआ। इसने बोला नहीं भाई साहब, मैं तो केस करके रहूंगा। नतीजा कुछ ऐसा निकला, कोर्ट तक बात पहुंच गई और इस इंसान के ऊपर बाकायदा केस हो गया। हर अगली तारीख पे इस इंसान को जाना पड़ता था, एज वेल एज इस इंसान को भी जाना पड़ता था, पूरी हियरिंग सुननी पड़ती थी और उसके बाद घर आ जाते थे। फैसला कुछ आ नहीं रहा था। ये कोर्ट के बार बार चक्कर लगा के ना ये इंसान हो गया बहुत ज्यादा दुखी। इसने एक बार दूसरे इंसान, मतलब जिसने इसके ऊपर केस किया था, उसके घर के नीचे जाके उससे रिक्वेस्ट की कि क्या मैं दो मिनट तुमसे बात कर सकता हूँ। उसने बोला चलिए बताइए क्या बात करनी है आपको। इसने बोला भाई साहब सिर्फ साठ रुपए की बात है, मैं मानता हूं मुझसे गलती हो गई है, लेकिन क्या हम इस केस को रफा दफा नहीं कर सकते? क्या हम इस केस का out of the court settlement नहीं कर सकते? आप अगर चाहें तो मैं आपको छह हजार रुपए एज कॉम्पेंसेशन पे कर सकता हूं। इसके साथ साथ इस चोर ने ये बात तक बोल दी इस इंसान को कि भाई कोर्ट जाते हो तुम्हारा भी खर्चा आता है, मेरा भी खर्चा आता है, वकील का खर्चा तुम भी बेयर कर रहे हो, मैं भी बेयर कर रहा हूँ, अपना काम दाम छोड़ के तुम्हें भी कोर्ट में बैठना पड़ता है, आए दिन मुझे भी बैठना पड़ता है, तो छोड़ो ना ये मसला, out of the court settlement करो, छह हजार रुपए लो, केस को रफा दफा कर दो। ये इंसान प्रिंसिपल्स का जितना पक्का था उतना ही समझदार भी था। चोर की बात इसको फट से समझ में आ गई। इसने बोला चल ठीक है, तू मुझे छह हजार रुपए दे, मैं कोर्ट केस वापस लेता हूँ, चीजें out of the court settle कर लेते हैं।
ये जो पूरी Settlement हुई है ना इस पूरे केस में, इन ऑफेंसेस को बोला जाता है compoundable offences. ऐसे ऑफेंसेस जिनकी settlement out of the court हो सकती है, जिनकी remedy out of the court arrange हो सकती है पार्टीज के बीच में, मतलब पार्टीज आपस में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से केस को रफा दफा कर सकते हैं। It says compoundable offences are those that can be remedied through an agreement between the parties. Parties के बीच में अग्रीमेंट से रेमेडी प्रोवाइड की जा सकती है इन क्राइम्स की, इन ऑफेंसेस की। The wrong party receives some sort of payment or satisfaction in exchange for not pressing charges against the guilty. Guilty के अगेंस्ट चार्जेस नहीं लगे, इसके बदले में रॉन्ग पार्टी जिसके साथ बुरा होता है उसको किसी तरह का रिलीफ मिलता है, पेमेंट मिलती है, सेटिस्फैक्शन मिलती है। देखिए यहाँ मैंने आपको केस बताया जहाँ कोर्ट तक बात पहुँच चुकी थी। समटाइम्स ऐसा होता है कोर्ट तक बात पहुँचती नहीं है, पहले ही out of the court settlement हो जाती है, वो भी compoundable offence ही माने जाते हैं। 320 ऑफ CrPC में एक लिस्ट प्रोवाइडेड है जिसमें वो सारे ऑफेंसेस मेंशन है जिनको compoundable offence कंसिडर किया जा सकता है, मतलब जिसकी settlement out of the court हो सकती है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या हर ऑफेंस की settlement out of the court नहीं हो सकती क्या? आइए समझ लेते हैं non compoundable offence के थ्रू। अब यहाँ इमेजिन करो एक लड़का था जिसने एक लड़की का मर्डर कर दिया, मतलब उसे जान से मार दिया, लड़की मर चुकी है। अब ये लड़का इस लड़की के भाई के पास जाके बोल रहा है कि बेटा तू मेरे अगेंस्ट केस मत कर, हम out of the court settlement कर लेते हैं। आपको क्या लगता है ऐसे सिनेरियो में out of the court settlement करना पॉसिबल हो पाएगा? आंसर है नो। ये जो ऑफेंस उसने कमिट किया है ना, ये बहुत ही हीनियस नेचर का ऑफेंस है, बहुत ही सीवियर नेचर का, सीरियस नेचर का ऑफेंस है। ऐसे ऑफेंसेस में out of the court settlement नहीं होती है, ऐसे ऑफेंसेस में तो सजा मिलती है। इसका एक रीजन ये भी है कि जब भी हम कोई बड़ा क्राइम करते हैं तो वो क्राइम एक इंसान के अगेंस्ट ना होके बल्कि पूरे society के अगेंस्ट होता है। तो चाहे इस केस में ये लड़का मार इस लड़की को रहा है, लेकिन ये कल्प्रिट है, गिल्टी है पूरे society का। इसने society में ऐसी सिचुएशन राइज कराई है जो society के लिए सही नहीं है। He is a threat for the society. तो ऐसे केसेस में out of the court settlement possible नहीं हो पाती है और ऐसे केसेस को हम बोलते हैं, ऐसे ऑफेंसेस को हम बोलते हैं non compoundable offences. It says non-compoundable offences cannot be amended. Instead, they must be overturned through a full trial. ऐसे केसेस को हम out of the court settle नहीं करते, ओवरटर्न नहीं कर सकते, बल्कि इनके अगेंस्ट तो फुल ट्रायल रन होता है। बाकायदा कोर्ट में केस जाता है, सुनवाई होती है और फिर उसके बाद फैसला आता है, नतीजा आता है जिसमें इस इंसान को पनिशमेंट मिलती है।
These offences are more grave and serious, having an impact on the society as a whole rather than just the victim. ऐसे वाले जो केसेस होते हैं ये ज़्यादा सीरियस नेचर के होते हैं और ये पूरी society को इम्पैक्ट करते हैं, सिर्फ एक individual इंसान को इम्पैक्ट नहीं करते। इसके एग्जाम्पल में मर्डर, रॉबरी, रेप करना, किडनैपिंग करना, ये सब आ जाता है। ठीक है, तो समझ गए ना? Compoundable offences बोले तो ऐसे ऑफेंसेस जिनको हम out of the court settle कर सकते हैं, लेकिन non compoundable offences ऐसे होते हैं जिनको हम out of the court settle नहीं कर सकते हैं। ऐसी और बहुत सारी वीडियोस के लिए इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। Thank you so much for watching this video.